नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Layer3 Education में। और आज का मॉक टेस्ट नंबर है अपना 46, यानी कि इससे पहले 45 मॉक टेस्ट हो चुके हैं जो डेली आते हैं सुबह आपके 7 बजे, और शाम को 7 बजे भी एक क्लास आती है जो आपकी रहती है Chapter wise, तो उसको भी देखना मत भूलिएगा शाम को 7 बजे, और 7 बजे सुबह आपका आता है मॉक टेस्ट। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले प्रश्न के साथ। देखिएगा पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि P माइनस क्यू का 50% बराबर है P प्लस क्यू का 30% के, तो आपको बताना है कि P और Q के बीच में रेशियो क्या होगा। चलिए करिएगा इस क्वेश्चन को, पहले करने की कोशिश करिएगा किस तरीके से इसका आपको करना है। चलिए देखते हैं, सोल्व करते हैं। देखिएगा लिखा हुआ है P माइनस क्यू का 50%, तो 50% का परसेंट हटाएंगे तो बटे 100 है ना, फिर बराबर लिखा हुआ है और P प्लस क्यू का लिखा हुआ है 30%, तो 30% में भी परसेंट हटाकर बटे 100 करेंगे तो देखिएगा दो जीरो से कटी आपकी दो जीरो और ये एक जीरो से कट गई एक जीरो, है ना। ये क्या होता है कि आपका बराबर के साइड में नीचे से नीचे कट जाता है, क्योंकि अगर इसको इधर लाते हैं तो सौ बटे तीस होता है, इस प्रकार से कट गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस 5 का गुणा करना है अंदर, किसको, P और Q से। तो 5 का गुणा करते ही मुझे मिलता है फाइव पी, है ना, माइनस फाइव क्यू बराबर आपका मिलता है आपको 3 का इंटू करेंगे इधर तो three P plus three Q, क्या मिला, three P plus three Q. अब क्या करिएगा, फाइव पी है और ये जो थ्री पी है अगर इधर आता है तो इधर प्लस का है और इधर आते ही माइनस का हो जाएगा, तो तीन पी माइनस करेंगे फाइव पी में से, तो फाइव में से थ्री गया तो टू पी, टू पी बराबर आपका बचा, ये जो माइनस का क्यू है, ये माइनस का क्यू उधर जाके प्लस का क्यू हो जाएगा तो प्लस का फाइव क्यू, तो आपका आ जाएगा एट क्यू, कितना बचेगा एट क्यू। तो आप देखिएगा रेशो बना दो एकम दो, दो चौका आठ, तो आपके सामने आया वन पी बराबर वन पी बराबर आपका आया कितना, फोर क्यू। तो आपने देखा फोर वन फोर रेशो होगा या फोर वन, तो जानने के लिए देखिएगा कि P के सामने आ रहा है आपका 4 और Q के सामने आ रहा है 1, तो फोर वन रेशो हुआ। P Q का रेशो पूछा तो फोर वन रेशो होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वाले क्वेश्चन हमने शाम की 7 बजे की क्लास जो चलती है Chapter wise उसमें सारे क्वेश्चन किए हुए हैं, तो जिसको देखना है वो देख सकते हैं। उसमें 3 चैप्टर हो चुके हैं अपने, औसत वाला हो गया शाम वाली क्लास में, आपका रेशो वाला हो गया, और आज आपका चलेगा आपका कौन सा एज वाला है ना, एज वाला चल गया है चैप्टर, सेकंड पार्ट आज इसका आएगा शाम को, देखना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं अगला वाला क्वेश्चन, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन हो चुका है, सेकंड क्वेश्चन आप लोग देखिएगा। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है, लिखा हुआ है कि छात्र <clears throat> पढ़ने की कोशिश करिएगा, छात्र गणितीय गणना में गति प्राप्त कर सकते हैं। छात्र जो है गणितीय गणना जो होती है यानी कि उनकी कैलकुलेशन होते हैं उसमें स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं, चर्चा या वाद विवाद द्वारा, मौखिक कार्य द्वारा या लिखित कार्य द्वारा या अभ्यास द्वारा। बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर डी अभ्यास द्वारा है, द्वार नहीं द्वारा है ना। चलिए क्या होगा इसका आंसर, आप सभी को भली भांति पता होगा कि गणितीय गणना में स्पीड बढ़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, अभ्यास है ना, अभ्यास करना बहुत ज़रूरी है। Practice makes a man perfect है ना, तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। कोई भी चीज़ जैसे कि मान लो ये अभी मॉक टेस्ट डेली आ रहे हैं, अगर ये छूट जाए तो आपको प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी। तो डेली क्या करना है, अपने को अपने हिसाब से पढ़ाई करते रहना है। तो जब तक प्रैक्टिस चलती रहेगी आपकी स्पीड बनी रहेगी। चलिए शुरू करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। शुरू नहीं करते, शुरू तो कर दिया है, है ना। चलो थर्ड वाला क्वेश्चन देखिएगा, आपके सामने लिखा हुआ है, करने की कोशिश करिएगा इसको। लिखा हुआ है कि प्रथम दस पूर्ण संख्याओं का अंक गणितीय औसत कितना होगा। आपको बताना है कि दस पूर्ण संख्याओं का औसत कितना होगा। फाइव होगा, फाइव पॉइंट फाइव होगा, फोर होगा या फोर पॉइंट फाइव होगा। करने की कोशिश करिए, इसका आंसर क्या आएगा देखिए, बताइए मुझे क्या आएगा। देखिए इसको कैसे करना है, तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए पूर्ण संख्याएं बोला है तो पूर्ण संख्याओं का अर्थ होता है कि सारी संख्याएं, यानी कि पूर्ण संख्याओं में जीरो को भी शामिल किया जा सकता है। किसको किया जा सकता है? जीरो को भी। तो आपको बोलना है कि दस संख्या है तो दस संख्याएं कहाँ तक हो जाएगी, तो जीरो से लगाकर नाइन तक हो जाएगी। दस संख्याएं कितनी हो जाएगी, नाइन तक। अब इन दोनों को प्लस करके बटे दो कर देना, पहली संख्या प्लस आखिरी संख्या बटे दो, तो नौ बटे दो कर देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मान लो यहाँ पूर्ण संख्या नहीं होती, मान लो यहाँ पर पूर्ण संख्या नहीं होती और यहाँ लिखा होता आपका प्राकृत संख्या है, प्रथम दस प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होता, तो प्राकृत संख्या बोलता तो उसमें जीरो को शामिल नहीं करते, तो फिर लिखते वन और आखिरी संख्या लिखते टेन और प्लस करके बटे दो करते, तब इलेवन बटे दो आता और फाइव पॉइंट फाइव आंसर तब आता जब यहाँ प्राकृत संख्या। लेकिन यहाँ पूर्ण संख्या लिखी है तो पूर्ण संख्या में हम क्या करते हैं, जीरो को भी शामिल करते हैं, तो इसका आंसर आएगा जीरो प्लस नाइन बटे दो, यानी कि फोर पॉइंट फाइव इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखिएगा फोर्थ वाला देखिएगा, लिखा हुआ है कि <clears throat> आर्यभट्ट का समाज में योगदान हर बालक जान रहा है। आर्यभट्ट का समाज में योगदान बालक जान रहा है, यह किस उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है? यह जो वाक्य है किस उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है? अवबोध की, अभिवृत्ति की, अभिरुचि की या व्यक्तित्व की। तो इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैं बता देता हूँ। इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये जो है अभिरुचि, अभिरुचि का उद्देश्य पूरा कर रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस प्रकार से। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। देखिएगा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है कि कोई वस्तु पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेची जाती है, यानी कि कोई वस्तु है वो पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेची जाती है, तो विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य के बीच अनुपात कितना होगा? तो वन फाइव होगा या फाइव वन होगा, ट्वेंटी रेशो ट्वेंटी वन या ट्वेंटी वन रेशो ट्वेंटी। तो आपको बताना है कि विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य के बीच जो है वो अनुपात क्या हो जाएगा। देखिए अब आप मान लेते हैं सौ रुपये का क्रय मूल्य है, अब पाँच प्रतिशत का लाभ मतलब कितने में बेचेंगे, एक सौ पाँच में। पर हमें जो जमाना है वो रेशो इस प्रकार से जमाना है कि पहले विक्रय मूल्य लेना है यानी कि एक सौ पाँच लेना है, फिर क्रय मूल्य के बीच बताना है तो फिर आपको हंड्रेड लेना है। इस दोनों को काटेंगे तो कहीं से कटेगा, पाँच से कटेगा तो पाँच से बीस और ये इक्कीस, तो इसका बनेगा ट्वेंटी वन रेशो ट्वेंटी, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा। लिखा हुआ है कि आपके सामने ताश के पत्तों में छिपे अंकों के खेल को छात्र अपनी विचारधारा के अनुसार अभिव्यक्त कर रहा है, वह किस कारण से संबंधित है? व्यक्तित्व, ज्ञानोपयोग, कौशल या अवबोध। इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि ताश के पत्तों में छिपे अंकों को खेल को छात्र अपनी विचारधारा के अनुसार अभिव्यक्त कर रहा है तो वह किस कारण से संबंधित होगा? व्यक्तित्व, ज्ञानोपयोग, कौशल या फिर अवबोध। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा व्यक्तित्व, यानी कि अपने विचारधारा के अनुसार कर रहा है तो व्यक्तित्व का कारण होगा, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों के सामने है, देखिएगा लिखा हुआ है कि किसी चतुर्भुज की भुजाएं तीन चार पाँच छः के अनुपात में है तथा इसका परिमाप बहत्तर सेंटीमीटर है, इसकी सबसे बड़ी भुजा की लंबाई कितने सेंटीमीटर होगी? आपको बताना है कि सबसे लंबी भुजा जो है वो किस अनुपात में होगी, यानी कि क्या होगी, कितने सेंटीमीटर होगी। तो बड़ा आसान है ये तो, देखिए परिमाप बराबर होता है सभी भुजाओं का योग। परिमाप बराबर ध्यान रखिएगा कि सभी भुजाओं का योग होता है। अब सभी भुजाओं का योग आप यहाँ रेशो में अगर देखते हैं तो वो आ रहा है तीन चार पाँच छः, सबको जोड़ें तीन चार सात, सात पाँच बारह, बारह छः अट्ठारह, यानी कि रेशो में अगर जोड़ता हूँ तो अट्ठारह आ रहा है, एटीन एक्स, और आपका अगर यूं देखा जाए तो सेवेंटी टू है। तो एक्स की वैल्यू आप निकालेंगे तो अट्ठारह चौक बहत्तर है ना, तो एक्स रेशो बराबर फोर आया, यानी कि आपको एक रेशो बराबर फोर, तो आपकी सबसे लंबी भुजा कौन सी है, सिक्स वाली, तो आप इंटू कर देंगे सिक्स का, तो छः चौक चौबीस, यानी कि सबसे बड़ी भुजा, सबसे लंबी भुजा की लंबाई कितनी होगी या सबसे बड़ी भुजा की लंबाई कितनी होगी, तो ट्वेंटी फोर होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रकार से। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा। एट नंबर का क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखिएगा, सम और विषम संख्याओं को बालक सारणीबद्ध कर रहा है, वह किस उद्देश्य की प्राप्ति कर रहा है? सम और विषम संख्याओं को वह सारणीबद्ध कर रहा है, यानी कि उन्हें सही साठ जमा रहा है कि सम कौन सी है और विषम कौन सी है, तो वह किस उद्देश्य की प्राप्ति कर रहा है? ज्ञानोपयोग, कौशल, अवबोध या व्यक्तित्व। आपको बताना है कौन से उद्देश्य की वह प्राप्ति कर रहा है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, है ना। चलिए इसका आंसर बताइएगा क्या होगा इसका आंसर। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौशल, यानी कि उसका जो कौशल है उस उद्देश्य की प्राप्ति हो रही है कौशल उद्देश्य की। चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है। लिखा हुआ है कि देखिए पैटर्न को समझकर आगे की संख्या ज्ञात करिए। पैटर्न समझना है और आगे की संख्या ज्ञात करना है। देखिए आपका है तीन लिखा है, फिर सात लिखा है, फिर लिखा है पंद्रह, फिर लिखा है इकतीस, है ना, फिर लिखा है तिरसठ, और फिर बताना है कि आगे की संख्या क्या होगी। चलिए इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो बड़ा ही सिंपल है, आप लोगों को पता होगा क्या करना है। देखिएगा यहाँ पे दिख रहा है हमको पंद्रह इकतीस से पता चल रहा है कि कुछ तो डबल का समथिंग ऐसा कुछ गेम हो रहा है। देखेंगे यहाँ तो पता चल जाएगा आपको। तीन का डबल करना है, तीन दूना छः प्लस वन करना है, फिर सात का भी डबल करना है और प्लस वन करना है, पंद्रह का भी डबल करना है प्लस वन करना है, इकतीस का भी डबल किया प्लस वन किया, तो तिरसठ का भी डबल कर देंगे, दो तिया छः, दो छंग बारह, एक सौ छब्बीस और प्लस कर देंगे वन को, तो एक सौ सत्ताईस इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा। लिखा हुआ है कि गणित विषय के पुरातन स्रोत के रूप में कौन सा ग्रंथ उपयोगी होगा? गणित विषय के पुरातन स्रोत के रूप में कौन सा ग्रंथ उपयोगी होगा? सामवेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद या फिर ऑप्शन नंबर डी यजुर्वेद। तो इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि कौन सा वेद जो है आपका इसके लिए उपयोगी होगा। चलिए इसका करेक्ट आंसर देखते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा मैं बताता हूँ। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऋग्वेद, यानी कि ऋग्वेद में आपका गणित का जिक्र हुआ है ऋग्वेद में, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि पुरातन स्रोत के लिए कौन सा ग्रंथ उपयोगी होगा, तो वो होगा ऋग्वेद। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़िएगा, देखिएगा लिखा हुआ है हासिल का या हाथ का लगा हुआ समप्रत्य को गणित में सर्वप्रथम देने वाला कौन था? यानी कि हासिल का या हाथ का लगा ये कहने वाला, ये फिर या फिर ये कॉन्सेप्ट देने वाला सर्वप्रथम कौन था? भास्कर, ब्रह्मगुप्त, आर्यभट्ट या श्रीधर। तो इसका करेक्ट आंसर देखिए, देख लिया होगा फिलहाल तो। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका श्रीधर, यानी कि हासिल या हाथ का लगा ये कॉन्सेप्ट देने वाले सर्वप्रथम गणित में कौन थे, तो वो थे आपके श्रीधर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा आप लोग। चलिए क्या लिखा हुआ है, आपके ऑप्शन भी आपके यहाँ पर लिख देते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे ठीक से। लिखा हुआ है कि तीस पेंसिल या तीस पेन तथा पिचहत्तर पेंसिल कुल मिलाकर पाँच सौ दस रुपये में खरीदे गए। तीस पेन और पिचहत्तर पेंसिल कुल मिलाकर पाँच सौ दस रुपये में खरीदे गए। यदि एक पेंसिल का औसत मूल्य दो रुपये था तो एक पेन का औसत मूल्य कितना होगा? चलिए आप लोगों को बताना है, बड़ा आसान क्वेश्चन है, है ना। कैसे करेंगे देखिए। अब वो बोल रहा है कि एक पेंसिल का औसत मूल्य दो रुपये था, यानी कि एक पेंसिल कितने रुपए की, दो रुपए की। तो आप बताओ पेंसिलें कितनी थी, तो पिचहत्तर पेंसिल, तो टोटल रुपए कितने हो गए होंगे, तो पिचहत्तर का डबल डेढ़ सौ, यानी कि एक सौ पचास रुपए की तो टोटल पेंसिल हो गई होगी। तो हम क्या करते हैं, टोटल पाँच सौ दस रुपये में दोनों खरीदे थे, तो पाँच सौ दस रुपये में से ये डेढ़ सौ रुपये घटा देंगे तो आपके पास केवल किसके पेन, पेन का मूल्य आ जाएगा। तो जीरो की जीरो, ग्यारह में से पाँच गया छः, आपका बचा इधर कितना, चार, चार में से गया तीन, तीन सौ साठ रुपये बच रहे हैं किसके, केवल पेन के। तो तीस पेन के तीन सौ साठ रुपये, तो एक पेन के निकालना है तो आपको क्या करना पड़ा, तीस से ये काट देंगे, एक जीरो से एक जीरो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो आपका एक पेन कितने रुपए का आ जाएगा, बारह रुपए। औसत कितना मूल्य हो जाएगा, बारह रुपए एक पेन का औसत मूल्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा। लिखा हुआ है कि <clears throat> माध्यमिक स्तर पर अंक गणित शिक्षण विधि है। माध्यमिक स्तर पर जो है अंक गणित की शिक्षण विधि कौन सी होगी? प्रायोगिक विधि, विश्लेषण और संश्लेषण विधि, आगमन और निगमन विधि, उपयुक्त सभी। तो आपको बताना इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कि माध्यमिक स्तर पर जो है आगमन और निगमन विधि का प्रयोग होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से करेक्ट आंसर जो होगा माध्यमिक स्तर पर अंकगणित की शिक्षण विधि कौन सी हो जाएगी? आगमन और निगमन विधि। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका <clears throat> फोर्टीन वाला देखिएगा, लिखा हुआ है फोर्टीन वाला पढ़ने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि वृत्त ए की त्रिज्या वृत्त बी की त्रिज्या से दुगनी है, यानी कि वृत्त कोई ए भी है और बी भी है। फिर लिखा है वृत्त बी की त्रिज्या वृत्त सी की त्रिज्या की दुगनी है, उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? सोलह चार एक, चार दो एक, एक दो चार या एक चार सोलह। चलिए करने की कोशिश करते हैं। तीन वृत्त हैं आपके सामने। वृत्त का मतलब ये गोल आकृति जो आप सभी को पता है, और उसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है आप सभी को पता है। उसका जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होगा वो क्या होगा? पाई आर स्क्वायर होगा। चलिए तीन वृत्त बना देते हैं, मैं बना देता हूं यहाँ पर देखिएगा, ए बी और सी, तीन वृत्त हैं तो समझ जाइए ये आपके वृत्त हैं। यूं समझ लीजिए एक है ना, दो और तीन वृत्त हैं। अब हमको अंदाज लगाना है कि यहाँ वृत्त ए बी का जो कनेक्शन है वो हम बिठाएंगे, तो सी से स्टार्ट करते हैं। तो वृत्त बी की जो त्रिज्या है यानी कि इसकी जो त्रिज्या है वृत्त सी की त्रिज्या यानी कि इसकी त्रिज्या की दुगनी होगी। तो इसकी त्रिज्या अगर वन मान लेते हैं, कितनी मान लेते हैं? वन है ना, तो इसकी कितनी हो जाएगी त्रिज्या? दुगनी यानी कि दो हो जाएगी। फिर देखिएगा वृत्त ए की त्रिज्या वृत्त बी की दुगनी है, इस बी की दुगनी है, इसकी दुगनी, इसकी दुगनी कितनी हो जाएगी? दो की डबल चार, तो इसकी त्रिज्या हो जाएगी चार। अब इनकी त्रिज्याएं आ गई, क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है तो आपको क्षेत्रफल का फॉर्मूला यहाँ लिखा pi r square, pi r square और पाई आर स्क्वायर. अब तीनों में क्या हो रहा है, पाई कॉमन है तो आपका रेशियोस बनाना है तो पाई से पाई तीन ही बार कट जाएगा। <clears throat> अब कुछ नहीं करना है, आर का स्क्वायर करना है तो रेडियस यानी कि चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह, दो का चार और वन का कितना रहेगा वन। तो इन तीनों के बीच में जो रेशो बनेगा वो बनेगा क्षेत्रफल का सोलह रेशो चार रेशो एक, यानी कि sixteen ratio four ratio one. Option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने लिखा हुआ है कि छात्र, एक मिनट, छात्र वृत्त तथा गोले में तुलना करता है तो वह किस उद्देश्य की पूर्ति करता है? छात्र जो है अगर वृत्त और गोले की तुलना करता है तो वह किस उद्देश्य की प्राप्ति करता है? तो ज्ञान, अवबोध, कौशल या ज्ञानोपयोग। तो आपको बताना है कौन से उद्देश्य की प्राप्ति करता है। देखिए इसका जो आंसर आप सभी ने देख लिया होगा। चलिए ध्यान रखूंगा अगली बार ऊपर थोड़ा कम है ना, ऊपर खिसकाने में क्या होता है कि दिख जाता है। चलो कोई बात नहीं, इसका जो करेक्ट आंसर है आप लोगों ने देख लिया था, ये अवबोध, यानी कि देखिए वृत्त और गोले में तुलना करता है तो आपको उसका अवबोध है। अवबोध मतलब ज्ञान होना, जैसे कि आपका वर्ग <clears throat> और आयत में अंतर करना, ये अवबोध है। अवबोध मतलब उसे ज्ञात है कि ये आकृति का किस तरीके से। अब यहाँ वृत्त और गोले की बात हो रही है तो यहाँ बात हुई टू डी आकृति और थ्री डी आकृति की। टू डी आकृति यानी कि टू डायमेंशन और थ्री डी आकृति यानी थ्री डायमेंशन। देखिए वृत्त क्या होता है, यानी कि ये सीधी आकृति जो आपको दिखाई दे रही है ये है आपकी वृत्त। क्या है? वृत्त। और थ्री डी आकृति की अगर बात करूँ तो ये गोला जो है, गोला मतलब आप समझने की कोशिश करिए, गोला ऐसी आकृति होती है जो आपको यूं दिखती है जिसको आप हाथ से पकड़ सकते हैं और हाथ में रख सकते हैं, जैसे कि गेंद। गेंद समझ लीजिए ये गोला है, और आपको वृत्त समझना है तो वृत्त जो है आपका जो दिखाई देता है यानी कि आकृति जो पेज पर होती है वो टू डी होती है, और जो हाथ में ले सकते हैं वो थ्री डी होती है। जैसे कि यहाँ अंतर होता है, आप सभी को मैंने पढ़ाया भी था। ये जैसे कि ये वर्ग है, इस वर्ग के मैं अगर दो वर्ग बना दूं और इस प्रकार से इनको जोड़ दूं तो ये पासे वाली आकृति जो है, ये घनाभ या घन जो बना आपका है ना, तो ये आपकी थ्री डी है और ये टू डी है। देखिए आप सभी को पता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिएगा, यहाँ देखिएगा लिखा हुआ है कि दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से कम क्रमशः 10% और 25% अधिक है, पहली संख्या दूसरी संख्या का कितने प्रतिशत है। चलिए आप लोगों को बताना है पहली संख्या जो है दूसरी संख्या का कितने प्रतिशत है। चलिए कैसे करेंगे देखिएगा, इसको करने की कोशिश करते हैं। तीन संख्याएं हैं, है ना, दो संख्याएं तीसरी संख्या से, तो तीन संख्याएं बना लेते हैं, यहाँ ए, यहाँ बी और यहाँ सी। अब तीसरी संख्या से बड़ी है तो तीसरी संख्या से क्या करना है, तीसरी संख्या को मान लेना है सौ, परसेंटेज है इसलिए सौ मानना ज़्यादा उचित रहेगा। देखिएगा हम इसको जोड़ते हैं, क्या बोला उसने, अब पहली संख्या और दूसरी संख्या इस प्रकार है, दस परसेंट ज़्यादा तो पहली दस परसेंट ज़्यादा मतलब यानी हो जाएगी एक सौ दस, और दूसरी जो है पच्चीस परसेंट ज़्यादा है यानी कि हो जाएगी एक सौ पच्चीस। अब वो बोल रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंट है, तो पहली संख्या कितनी है एक सौ दस, दूसरी संख्या का यानी कि एक सौ पच्चीस को लिखा जाएगा नीचे, कितना प्रतिशत है तो क्या करेंगे आप इंटू सौ कर देंगे। अब पच्चीस से कट जाएगा, पच्चीस चौक सौ और पच्चीस पाँचे एक सौ पच्चीस, और फिर पाँच से कटेगा ये पाँच दूनी दस, और यहाँ फिर दस बचा पाँच दूनी दस, और बाईस इंटू चार कर देंगे तो अट्ठासी प्रतिशत है, यानी कि दूसरी संख्या का कितना परसेंट है, अट्ठासी परसेंट क्या हो जाएगी, पहली संख्या हो जाएगी। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, 88% इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिएगा, लिखा हुआ है कि यदि एक, एक अध्यापक गणित शिक्षण में अवरोही क्रम का अनुसरण कर रहा है, यदि एक अध्यापक गणित शिक्षण में अवरोही क्रम का अनुसरण कर रहा है, वह किस विधि से प्रेरित है, प्रयोगशाला विधि, आगमन विधि, निगमन विधि आ, या फिर संश्लेषण विधि या निगमन विधि। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताने की कोशिश करिएगा क्या इसका आंसर होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका निगमन विधि, यानी कि निगमन विधि का अनुसरण कर रहा है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, आपका 18 वाला क्वेश्चन देखिएगा। लिखा हुआ है कि तीन सेंटीमीटर, देखिए पढ़ने की कोशिश करिए, क्वेश्चन को करने की कोशिश करिए। लिखा हुआ है कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी वृत्त की परिधि तथा उसके क्षेत्रफल की माप बताने वाली संख्याओं का अनुपात क्या होगा। एक तीन होगा, दो तीन होगा, दो नौ होगा या तीन दो होगा। आपको बताना है कि ये तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है, उसकी परिधि और क्षेत्रफल का आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्या बताना है, आपको उनका रेशो बताना है। तो परिधि क्या होती है, देखिए परिधि और क्षेत्रफल का बताना है, परिधि और क्षेत्रफल। देखिए वृत्त की परिधि होती है आपकी टू पाई आर, क्या होती है टू पाई आर, और क्षेत्रफल होता है आपका पाई आर स्क्वायर, है ना। तो आप देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या है तो आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए <clears throat> पहली बात तो देखिएगा यहाँ टू और पाई से तो पाई काट ही दो आप, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, रेशो बना रहे हैं तो टू इंटू are यानी कि यहाँ पे हो जाएगा तीन, और यहाँ पे क्या हो रहा है आर स्क्वायर यानी कि तीन इंटू तीन, आर कितनी है तीन है अपनी। तो आप देखिए यहाँ तीन से एक बार तीन कैंसिल हो गया तो रेशो जो बना वो बना आपका टू रेशो थ्री, यानी कि इन दोनों में संख्यात्मक संख्यात्मक मान में कितना हो जाएगा इनका टू रेशो थ्री हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिएगा आप लोगों का, लिखा हुआ प्रयोगशाला विधि किस विधि का विस्तृत रूप, यानी कि कोई विधि है उसका विस्तृत रूप प्रयोगशाला विधि है। चलिए अब पहला ऑप्शन आपका इकाई विधि दे रखा है, दूसरा ऑप्शन आपका निगमन विधि है, तीसरा ऑप्शन संश्लेषण विधि और चौथा ऑप्शन आगमन विधि। प्रयोगशाला विधि में क्या करते हैं, प्रयोगशाला में क्या करते हैं, आपने प्रैक्टिकल जो किया होगा लैब वगैरह में, प्रयोगशाला ही है वो, उसमें क्या किया जाता है कि पहले कुछ चीज़ें दी जाती है, उससे हम क्या करते हैं उनको मिलाकर कुछ ना कुछ कंक्लूजन निकालते हैं। तो आप इसको समझने की कोशिश करना, प्रयोगशाला में होता क्या है, हम किसी चीज़ को मिलाकर कुछ कंक्लूजन निकालते हैं या फिर उससे कुछ बनाने की कोशिश करते हैं। तो इनमें से जो आपको ऑप्शन नंबर डी दिख रहा होगा आगमन विधि, ये भी इसके जैसी ही है, इसका विस्तृत रूप ही है। आगमन विधि में क्या होता है कि हम उदाहरण लेकर उन उदाहरण से हम जाते हैं निष्कर्ष की ओर या फिर नियम की ओर जाते हैं। तो उदाहरण से नियम की ओर जब जाया जाता है तो वो प्रयोगशाला विधि का विस्तृत रूप ही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का आंसर हो जाएगा, correct answer option number D होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा आप लोग, ट्वेंटी वाला क्वेश्चन देखिएगा। लिखा हुआ है कि एक घनाभ के तीन फलकों का, एक घनाभ के तीन फलक हैं, उनका क्षेत्रफल 12 वर्ग सेंटीमीटर, 20 वर्ग सेंटीमीटर और 15 वर्ग सेंटीमीटर है। तो इस घनाभ का आयतन कितने वर्ग सेंटीमीटर, घनाभ के तीन क्रमागत फलक का क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो आप समझने की कोशिश करिएगा कि उनका जो है <clears throat> उनका जो आयतन कितना होगा, छत्तीस सौ हो जाएगा, सौ होगा, अस्सी होगा या साठ होगा। करने की कोशिश करिएगा, इसका आंसर क्या होगा फिर मैं आपको बताता हूँ।
चलिए क्वेश्चन बड़ा शानदार है, आप लोगों को इसका आंसर मिल गया होगा। देखिए जिन लोगों ने आज छत्तीस सौ लगा दिया है उनका है गलत। क्यों गलत है भैया? यहाँ पर जो दिया है वो फलकों का क्षेत्रफल दिया है। फलक क्या होते हैं? फलक होता है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा लेवल वाला है, है ना। क्वेश्चन ऐसे ही डेली लाए जाते हैं व्यवस्थित तरीके से, तो आपको कहाँ वो गुमराह करेगा एग्जामिनर, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए फलक का मतलब होता है, समझने की कोशिश करिएगा, तीन फलक। अब तीन फलक कौन से जो दिखाई दे रहे हैं, देखिए मैं आपको मिटाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ मिटा रहा हूँ, या फिर एक काम कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ। तो एक फलक तो ये आपको दिखाई दे रहा है, कौन सा वाला, एक ये इस साइड का जो मैंने बनाया ना, साइड ही साइड में ये फलक दिख रहा है, और एक फलक ऊपर ही ऊपर दिख रहा होगा, ये इस प्रकार जो ऊपर बना रहा हूँ, एक फलक ये ऊपर छत, छत दिख रही है, ठीक है। अब एक फलक ये सामने वाला, तीन फलक दिखाई दे रहे हैं। इनका क्षेत्रफल दिया है बारह, बीस और पंद्रह। तो अब क्या करिए, बारह यानी कि बारह बनाने के लिए आप क्या करते हैं, आपका जो फलक हो जाएगा वो चार गुणित तीन, यानी कि ये समझ लीजिए कि ये नीचे वाली भुजा चार है और ये हाइट आपकी तीन है, तो चार तिया बारह यानी कि इसका क्षेत्रफल हो गया। तो आपकी ये जो लंबाई हुई ये चार हुई और ऊंचाई हो गई तीन, ठीक है। अब बीस वर्ग सेंटीमीटर यानी ये समझ लो बीस है, ये ये वाला बीस समझ लो, तो ये भुजा आपकी <clears throat> यूँ समझ लो कि ये बीस है, तो आप ये चार समझ लो, ये पाँच हो जाएगी, तो चार गुणित पाँच है ना, चार गुणित पाँच हो जाएगा। और आपकी एक और पंद्रह है तो पाँच गुणित तीन हो जाएगा। तो तीन जो भुजाएं आपकी आई वो आई तीन, चार और पाँच, तभी तीन चौक बारह, पाँच तिया पंद्रह और पाँच चौक बीस हुआ। तो आपकी जो भुजाएं आई वो आई तीन चार पाँच, कितनी आई भैया, तीन चार पाँच। और अब उनका आयतन, आपका घनाभ का आयतन बताना है, तो आपको क्या करना पड़ता है, इन तीनों भुजाओं का इंटू करना पड़ता है। आयतन क्या होता है, L into B into H. तो अब क्या करेंगे, तीन इंटू चार इंटू पाँच कर देंगे, तो तीन चौक बारह, बारह पंचे साठ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को करना था। हालांकि छत्तीस सौ जो ऑप्शन दिया है वो उसको गुमराह करने के लिए दिया है, और क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना है। अगर क्वेश्चन अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना है और शेयर भी कर देना है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर देखिएगा इक्कीस लिखा हुआ है कि किसी खेल के क्षेत्रफल का ज्ञात, किसी खेल के मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात करने में सहायक विधि होगी। खेल का मैदान लिख लीजिएगा, खेल का मैदान ज्ञात करने में सहायक विधि होगी, आगमन विधि, निगमन विधि, क्रिया विधि या प्रदर्शन विधि। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्रिया विधि, यानी कि क्रिया विधि से जो है खेल के मैदान ज्ञात करने में सहायक विधि हो जाएगी क्रिया विधि, यानी कि करके देखने पर वो जो है वो विधि जो है आपकी बेस्ट होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। देखिएगा लिखा हुआ है कि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखा हुआ है 216 सेंटीमीटर स्क्वायर है। एक त्रिभुज है जिसका क्षेत्रफल 216 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसकी भुजाएं 3 4 5 के अनुपात में है, और वो बोल रहा है कि त्रिभुज का परिमाप क्या हो जाएगा। देखिए तीन चार पाँच भुजाएं हैं, यानी कि समझ जाइएगा आप कि त्रिभुज कौन सा वाला है आपका, त्रिभुज है आपका समकोण त्रिभुज। तीन चार पाँच भुजाएं का मतलब समझते हैं, तीन है ना, चार और पाँच। ये तीन चार पाँच तभी होता है जब आपकी क्या हो, समकोण हो, यानी कि पाँच ये आपका कर्ण हो गया, ये आपका आधार हो गया, ये आपका लंब हो गया। अब वो बोल रहा है कि इसका क्षेत्रफल ये है, तो आपको परिमाप बताना है, तो परिमाप हम बता देंगे। परिमाप पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो आपकी ये है आपका रेशो दिया है, इस रेशो को पहले मुझे भुजाओं में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए मैं सहारा लूंगा क्षेत्रफल का। देखिए क्षेत्रफल होता है आपका half into base into height. क्या होता है, half into base into height, जो कि दे रखा है 216, उसको बराबर लिख दो 216। तो हाफ इंटू बेस कितना है, तो बेस आपका चार है, है ना, फोर एक्स मान लेंगे, और आपका हाइट कितना है तीन एक्स मान लेंगे, और 216 के बराबर रख देंगे। तो आप दो से काटोगे तो यहाँ आ जाएगा टू एक्स, और two x into three x करोगे तो दो तिया सिक्स है ना, दो दो छंग दो तिया छः, सिक्स एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ सोलह हो जाएगा। आप छः से काटोगे तो यहाँ छत्तीस आ जाएगा, और एक्स स्क्वायर बराबर आपका छत्तीस आ रहा है, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी हो रही है छः, यानी कि एक्स बराबर छः आ रहा है। तो आप तीनों भुजाएं निकाल सकते हैं, छः तिया अट्ठारह है ना, छः चौक चौबीस, और आपकी हो जाएगी छः पंजे तीस, और तीनों को जोड़ लेंगे तो यह एक काम कर सकते हैं आप, एक्स बराबर छः आ रहा है तो तीन चार सात, सात पाँच बारह, बारह बारह छंग बहत्तर, इन तीनों को जोड़ेंगे तो भी बहत्तर आएगा, और डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं तो सेवेंटी टू सेंटीमीटर आपकी परिमाप हो जाएगा त्रिभुज का। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को कर लेना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपका देखिएगा, लिखा है किसी वृत्त की परिधि व व्यास में संबंध स्थापित करना इनमें से कौन सी विधि सहायक होगी? संश्लेषण विधि, प्रयोगात्मक विधि, आगमन विधि या प्रदर्शन विधि। आपको बताना है कि वृत्त की परिधि और व्यास में संबंध स्थापित करना हो तो कौन सी विधि जो है वह सहायक होगी। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं, करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रयोगात्मक विधि से जो है आपकी वृत्त की परिधि और व्यास में संबंध स्थापित किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, लिखा हुआ है कि यदि किसी आयत की लंबाई को 20% बढ़ा दें और चौड़ाई को 10% कम कर दें तो क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि किसी आयत की लंबाई को बढ़ा दें और चौड़ाई को कम कर दें तो क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। आठ प्रतिशत बढ़ेगा या आठ प्रतिशत घटेगा, दो प्रतिशत बढ़ेगा या दो प्रतिशत घटेगा। चलिए करने की कोशिश करिएगा, कैसे करेंगे देखिए इस क्वेश्चन को। चलिए हम क्या करेंगे, डायरेक्ट सौ पे मान के करें तो देखिए सौ पे मान के करेंगे तो बीस परसेंट बढ़ाना है पहले तो एक सौ बीस कर दो, दस परसेंट कम करना है तो एक सौ बीस का दस परसेंट, एक सौ बीस का दस परसेंट होता है बारह, और बारह माइनस करेंगे तो एक सौ आठ हो जाएगा, यानी कि क्षेत्रफल पहले सौ था अभी हो गया है एक सौ आठ, यानी कि आठ प्रतिशत की वृद्धि। अब आप लोगों को ये समझ में नहीं आया हो तो एक और तरीका मेरे पास ये है कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप बोलोगे आयत का क्षेत्रफल होता है भैया लंबाई गुणित चौड़ाई। क्या होता है, क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणित चौड़ाई। अब मैं क्या करूंगा, परसेंटेज में बढ़ा रहा हूं इसलिए मैं दोनों को सौ सौ मान लेता हूं। तो आप बोलोगे सौ सौ क्यों मान रहे हो, सौ सौ थोड़ी हो सकती है लंबाई चौड़ाई, पर मैं यहाँ क्वेश्चन कर रहा हूँ इसलिए मुझे कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। तो सौ इंटू सौ कितना होता है, दस हज़ार। अब बोल रहे हैं कि बीस परसेंट बढ़ा दो तो भैया बीस परसेंट बढ़ाओ, लंबाई तो एक सौ बीस कर दोगे, चौड़ाई दस परसेंट कम कर दो तो सौ की जगह कर दोगे नब्बे। ये करने के लिए मैंने सौ सौ लिया था, है ना। तो बारह में कितना होता है एक सौ आठ, यानी कि एक लाख आठ हज़ार, एक लाख आठ हज़ार क्या दस हज़ार आठ सौ। तो कितने की वृद्धि हुई, तो आप देखोगे आठ सौ की वृद्धि हुई। किस पे हुई भैया, तो दस हज़ार पे हुई, तो नीचे आ जाएगा दस हज़ार। परसेंटेज कितना है तो भैया सौ का इंटू कर दो, तो दो जीरो से काटी आपने दो जीरो, और इन दो जीरो से काटी ये दो जीरो, तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, आठ प्रतिशत की। ऑप्शन नंबर घटेगा नहीं, ऑप्शन नंबर ए आठ प्रतिशत बढ़ेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपका देखिएगा ट्वेंटी फाइव वाला देखिएगा, लिखा है कि गणित विषय की पाठ्य पुस्तकें किस विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है। गणित विषय की जो पाठ्य पुस्तकें लिखी जाती है वो किस विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है, संश्लेषण विधि पर, प्रयोगात्मक विधि पर, आगमन विधि पर या प्रदर्शन विधि पर। आपको बताना है कि कौन सी विधि पर आपकी आधारित होकर ये गणित की विषय की पाठ्य पुस्तकें लिखी जाती हैं। चलिए इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए है, संश्लेषण विधि पर आधारित होकर गणित की पाठ्य पुस्तकें लिखी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। लिखा हुआ है कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों में छत्तीस रेशियो तीन सौ साठ नहीं है, वो देखिएगा छत्तीस रेशियो पच्चीस का अनुपात है। दो वर्ग के क्षेत्रफल में छत्तीस और पच्चीस का अनुपात है, उनकी परिमिति के बीच का अनुपात क्या होगा, उनकी जो परिमिति है या परिमाप है, है ना, तो उसके बीच में अनुपात क्या होगा। देखिए करने की कोशिश करते हैं। देखिए दो वर्ग हैं, इनका आपका क्षेत्रफल दे रखा है छत्तीस और पच्चीस, तो देखिए इसका मान लीजिए छत्तीस पच्चीस, तो आपकी भुजाएं क्या हो जाएगी, तो छः छः छत्तीस होता है, किसका स्क्वायर होता है छत्तीस, यानी एक की भुजा हुई छः और इसकी क्या भुजा हो जाएगी, इसकी भुजा हो जाएगी पाँच, तो छः और पाँच आपकी भुजाएं आ गई। तो इस प्रकार से आपने देखा, देखिए एक भुजा जो आई आपकी छः आई और एक भुजा पाँच आ गई, तो आप देखेंगे कि छत्तीस और पच्चीस का अनुपात है, तो एक भुजा छः और एक भुजा पाँच, इसकी परिधि निकालना है, तो परिधि क्या होती है वर्ग की, फोर इंटू ए और फोर इंटू ए, तो फोर से फोर कैंसिल, तो आपका रेशियो जो है आपका भुजाओं का वही आपकी परिधि का रेशियो हो जाएगा, तो छः पाँच इसका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर बी आपका आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिएगा। लिखा है इकाई उपागम, इकाई जो उपागम है किस शिक्षाविद ने दिया, किस शिक्षाविद ने दिया, एचिसन ने, रॉबर्ट बुश ने, एलन ने या मॉरिसन ने। इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आप सभी को पता होगा कि इकाई उपागम किसने दिया, तो मॉरिसन ने दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इकाई उपागम किसने दिया, तो मॉरिसन ने दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिएगा। लिखा हुआ है कि एक पहिया बाईस, एक चक, एक पहिया सौ चक्कर में बाईस किलोमीटर की दूरी तय करता है। एक पहिया है जो सौ चक्कर लगाता है तो बाईस किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है, तो उस पहिए की त्रिज्या क्या होगी। देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई पहिया हो और वो आपकी दूरी ज्ञात करना हो तो आप क्या करते हैं कि एक चक्कर बराबर क्या सिखाया था मैंने, एक चक्कर मतलब आप समझ जाइए कि उसकी परिधि, एक चक्कर मतलब उस पहिए की परिधि, और परिधि होती है आपकी टू पाई आर. तो आप समझ जाइए कि वो सौ चक्कर लगा रहा है, तो मान लीजिए कि आपके सौ चक्कर लगा रहे हैं, यानी कि एक चक्कर में चलता है वो टू पाई आर, और ऐसे सौ चक्कर लगाएगा तब कितना चल जाएगा, बाईस किलोमीटर। तो आप क्या करिए, मीटर में निकालना है तो इस बाईस किलोमीटर को आप लिख सकते हैं बाईस हजार मीटर। कितना लिख सकते हैं, बाईस हजार। और अब टू पाई आर यहाँ लिखेंगे और इस सौ से आप काट सकते हैं ये दो जीरो, कहाँ सौ इसको बटे में ले जाओगे तो दो जीरो कट जाएगी तो दो सौ बीस आ जाएगा, और दो से भी कट जाएगा कितनी बार में, ये एक सौ दस बार में। तो पाई आर बराबर एक सौ दस, यानी पाई क्या होता है बाईस बटे सात, और आर आपकी रेडियस निकालना है तो वो निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो सात है ये ऊपर चला जाएगा और ये जो बाईस है ये नीचे चला जाएगा, तो ग्यारह एकम ग्यारह यानी कि दस, ग्यारह दूना बाईस, और आप दो से करेंगे दो पंजे दस और पाँच सातों पैंतीस, यानी कि आपकी जो त्रिज्या आएगी वो आ जाएगी पैंतीस मीटर। तो इस प्रकार से इसका आंसर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिएगा। ट्वेंटी नाइन वाला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि नेत्रहीन विद्यार्थियों के लिए ब्रेल लिपि का प्रतिपादन किसने किया। नेत्रहीन जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ब्रेल लिपि होती है। एक ब्रेल लिपि होती है मतलब उसमें क्या रहता है कि अक्षर जो हैं, यानी कि जैसे ए है बी है, ये अक्षर उभरे हुए रहते हैं। उभरे हुए मतलब समझिए कि जिनको हाथ से स्पर्श किया जा सकता है, अगर आप हाथ टच करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा अक्षर है, उसे कहते हैं ब्रेल लिपि। उसका प्रतिपादन किसने किया तो आप सभी को बताया लुइस ब्रेल, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिएगा, लास्ट क्वेश्चन आज का, बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है। लिखा हुआ है कि एक गाय को एक खेत के मध्य में स्थित एक खूंटी से चौदह फीट रस्सी से बांधा जाता है। समझ जाइए कि एक गाय है, है ना, यूं समझ जाइए ये गाय है, एक तरह से सींग है इसके, है ना, इस प्रकार से ये पेट है और ये पैर है, यूं समझ जाओ आप, ये पूंछ है, ठीक है, ये गाय है, इसको बांधा गया है एक खूंटी से, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि इस चौदह फीट रस्सी है, यानी कि ये जो रस्सी है ये चौदह फीट है, ठीक है। अब गाय प्रतिदिन सौ वर्ग फीट में ग्यारह क्या चारा घास चर सकती है। वो क्या करती है कि सौ वर्ग फीट एरिया है उसमें घास चरती है, तो पूरे मैदान में घास चरने में गाय को लगभग कितना दिन लगेगा। देखिए आप क्या करेंगे कि पूरा जो एरिया ये कवर करेगी ना घूम के, वो एरिया हम निकालेंगे, और एक दिन में वो सौ कर रही है तो कितने दिनों में पूरा एरिया करेगी, तो पूरा एरिया निकालना हो तो क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। और गाय इस खूंटी से बंधी है तो वो जो एरिया कवर करेगी वो करेगी आपका किस प्रकार का, वृत्त के आकार का, किसके आकार का, वृत्त के आकार का। तो जब वृत्त के आकार का करेगी तो हम क्या करेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे। अब आपकी रेडियस भी दे रखी है चौदह फीट रस्सी, तो पाई आर स्क्वायर बराबर आपका कितना हो जाएगा, तो बाईस बटे सात और रेडियस आपकी चौदह, तो चौदह गुणित चौदह, तो सात दूनी चौदह करेंगे और इसको अगर निकालेंगे तो यह आ जाएगा छह सौ सोलह। कितना आ जाएगा, पूरा क्षेत्रफल आ जाएगा छह सौ सोलह। अब देखिए कि एक दिन में सौ वर्ग फीट चल रही है और छह सौ वर्ग सोलह तो लगभग पूछा है उसने, एग्जैक्ट नहीं बताना है, लगभग, तो सौ एक दिन में तो छह सौ कितने दिन में, छह दिन में, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज का वीडियो इस प्रकार था, थर्टी क्वेश्चन। आप बताइएगा कि क्वेश्चन आपको कैसे लगे, इस टाइप के क्वेश्चन कैसे लगे और वीडियो कैसा लगा ये बताना है, और स्कोर कमेंट करिएगा कि आपका स्कोर कितना बन रहा है। चलिए मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोगों से गुजारिश थी कि शाम की सात बजे की क्लास डेली लाइव चलती है, उसको देखना मत भूलिएगा, है ना। उसमें आपका Chapter wise पूरा करवाया जा रहा है, तो जो चैप्टर आपके MPTET में नहीं है वो आपके सिलेबस से बाहर अगर कभी पूछ ले तो वो चैप्टर आपको शाम को सात बजे करवाए जा रहे हैं, तो आप चाहें तो उन चैप्टर को भी देख सकते हैं। बाकी आपकी एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक सभी को, ऐसे पढ़ाई करते रहिए। जो लोग कमेंट करते हैं उनको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।